पिछले कुस दिनों से होरी लगातार बारिश परेशानी का सबब बन चुकी है रुड़की में जल परभाव से बड़े पैमाने पर लोगों का नुकसान हुआ है और कई जगा तो लोगों के आशियाने तक उजड़ गए है जिन्दगी भर की महनस से तयार किया गया आशियाना जब बारिश से बरबाद हुआ तो विकलांग महिला की आखे नम हो गई मकान गिरने के बाद भी प्रसाशन पेड़ित महिला को मातर 6,000 रुपे दे कर अपना पल्ला जहारते हुए दिखाई दिया रुड़की के मोहन पुरा छेतर में भारी बरसात के चलते एक विकलांग महिला का मकान गिर गया जिसके बाद इस्हानी प्रसाशन ने पेड़ित महिला की परिवार को स्कूल में रहने का इस्थान दिलवा दिया लेकिन इस्कुल शुरू होने के बाद महिला को बेघर होना पड़ा अब महिला ने अधिकारियों से गुहार लगाई है कि ऐसी इस्थिती में मकान निर्मान में मदद की जाए इस्कुल में रही है एस्थिती में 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 से का था कि आप इस्कुल में रह जाओ फिर बोला कि मुझे इस्कुल वाले सर ने परेसान करा और आप कमरा डूलो कमरा डूलो फिर एस्थिती में ने ऐसा बोला कि में से की और आप कमरा देख लो और हम कर लेंगे तो उसके बाद में कमरा देखने के बाद एक मैने के बाद में SGM के पास गई, SGM ने यू वाला आम देख लेंगे, फिर उन्होंने भी हमें दिया ही नी, फिर मुझे तीन मैने हो गई मैंने ये कमरे का किराई भी नी देपाई इनके हालात के बारे में पता चला कि इनके पिछले दिनों में इस बरसाद के चलते, इस आपदा के चलते, जो इनके हालात हुए हैं, गर से भेगर हो गिये, स्कूल में रह रहे ते, स्कूल से निकाल दिया, ये SGM के पास गए, तो महां से इनने कोई आस वशन पका नहीं मिला एक बार इनके लिए कुछ कराया गया, उसके बाद अब कुछ नहीं है, ये अपने हालात से कैसे जूज रहे हैं, ये सिर्फ इनने पता है, तो मुझे आज मालूम पड़ा कि इनके हालात ऐसे हैं, तो मैं इधर मीडिया को लेके आया, और मैं उम्मीद करूँआ कि आपके के माद्यम से इनके लिए हेल्प पोचे, इनकी मदद की जाए क्योंकि ये विचारे बेस आ रहा है. आमिल होने का अफसर देता है, रबिंदरनात टैग और युनिवर्सिटी, अनलॉकिंग पोटेंशिल. आप देख रहे हैं, डखल न्यूर.